Hello and welcome to iLeana Tech. तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है हमारी UDISE प्लस के ऊपर। इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि आपने जो अपना डाटा है UDISE का जो आपने फिल कर चुके हो, सारे के सारे मॉड्यूल आपने फिल कर दिए हुए हैं, अब आपने उसको फाइनल सर्टिफाइड कैसे करना है। तो Final Submission के लिए जो भी प्रोसेस होगा वो आपको बताएंगे हम इस वीडियो में। तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल iLeana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, जो आपका UDISE का पोर्टल है वहाँ पर आप जाओगे, वहाँ पर आपको मिलेगा यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन। तो यहाँ पर जैसे आपने जो डाटा एंट्री का लॉगिन था वहाँ पर आप जाओगे, यहाँ से आप अपनी स्टेट को सिलेक्ट करोगे। स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद आप क्या करोगे, यहाँ पर गो के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ इस तरह से विंडो जो है आपकी ओपन हो जाएगी। हर एक स्कूल को इंडिविजुअली क्या मिला हुआ है, आईडी पासवर्ड मिला हुआ है। आपने वो आईडी और पासवर्ड फिल करना है, कैप्चा फिल करना है और लॉगिन कर लेना है। जब आपके स्कूल में लॉगिन हो जाएगा तो कुछ इस तरह से आपके सामने जो डैशबोर्ड है वो आपके सामने डिस्प्ले करवा देगा। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर करता हूँ होम पेज पर, तो कुछ इस तरह से आपके सामने जो होगा वो डैशबोर्ड आपका आ जाएगा। यहाँ पर आपके पास बहुत सारे ऑप्शन था। यहाँ पर आपके पास एक ऑप्शन था click here to open the DCF to fill the data. यहाँ पर आपने जो अपने डाटा को क्या किया था, फिल किया था। अब यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो डीसीएफ है वो आपके सामने डिस्प्ले करवा देगा। यहाँ पर एक बार स्टेटस को अच्छी तरह से चेक कर लेना कि आपका जो स्टेटस है वो not certified आ रहा है और जो ओवरऑल स्टेटस है वो क्या है, कंप्लीटेड ऑल फॉर्म। आपने सारे फॉर्म्स को कंप्लीट कर दिया हुआ है। यहाँ पर आपका पेंडिंग नहीं आना चाहिए। अगर पेंडिंग आ रहा है तो यहाँ से नीचे से जितने भी आपके मॉड्यूल हैं इनको अच्छी तरह से चेक कर लीजिए कि सारे के सारे कंप्लीटेड हैं। अगर कोई पेंडिंग होगा तो आपका डाटा सर्टिफाइड नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पर बिल्कुल लास्ट में देखिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलते हैं डाउनलोड करने के लिए। जो आपका फिल्ड डीसीएफ है वो आप यहाँ से क्या कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, और आपकी जो स्कूल की रिपोर्ट्स हैं वो आप यहाँ से क्या कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करके अपने पास रख लीजिए, स्कूल का रिकॉर्ड है, स्कूल के रिकॉर्ड में आपके पास आ जाएगा। अब बिल्कुल एंड में देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, comparison and the certified data. आपने जो डाटा है उसको कंपेयर करना है और आपने इसको सर्टिफाइड करना है। सर्टिफाइड करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, वहां पर आपको मिलेगी एक समरी रिपोर्ट। समरी रिपोर्ट को आपने अच्छी तरह से चेक कर लेना है। चेक करने के बाद एक बार आपने अगर डाटा फिल कर दिया, सबमिट कर दिया, उसके बाद आप उसमें क्या नहीं कर सकते, चेंजेस नहीं कर सकते हैं। तो सर्टिफाइड करने से पहले अपने रिकॉर्ड को अच्छी तरह से आपने वेरीफाई कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आ रहा है not certified. आपने यहाँ पर जो कंपैरिजन एंड सर्टिफाइड डाटा है यहाँ पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ एक समरी रिपोर्ट आपके सामने डिस्प्ले करवा देगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है data comparison and the critical indicator. तो जो आपके डाटा कंपैरिजन है वो आपका लेफ्ट साइड में होगा और राइट साइड में आपके क्या है, क्रिटिकल इंडिकेटर्स हैं। तो यहाँ पर आपके पास जो कंपैरिजन है, जैसे कि आपके स्कूल में जो मेन मेन कंपैरिजन हो सकते हैं कि आपके कितने बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, कितने आपके रूम्स हैं, कितने आपके टॉयलेट्स हैं, कितने आपके फंक्शनल टॉयलेट्स हैं, कितने आपके मेजर रिपेयर में चाहिए आपको, या फिर ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी है या नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी है या नहीं है। तो ये सारी की सारी टीचर्स कितने हैं, इनरोलमेंट कितनी है। तो जो इंडिकेटर है यहाँ पर, इंडिकेटर पर आप चेक कर लीजिए, यहाँ पर आपको साइन दिए हुए हैं, कलर कोडिंग दी हुई है, जैसे कि ग्रीन, ऑरेंज और रेड। तो यहाँ पर सारे के सारे आपके यहाँ पर देखिए इसकी जो नंबरिंग दी हुई है, इन्होंने कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं, वो सारे के सारे ग्रीन में आ रहे हैं। यहाँ पर बिल्कुल एंड में लिखा हुआ है कि गुड टू सर्टिफाइड। अगर यहाँ पर ये सारे के सारे ग्रीन है तो आप इसको सर्टिफाइड कर सकते हो, अगर वो ऑरेंज में है तो आप उसको प्लीज़ एक बार वेरीफाई कर लीजिए रिकॉर्ड को। Can be certified by remarks, अगर वो रेड कलर में आ रहा है तो आपको उसका प्रॉपर रिमार्क्स देना पड़ेगा कि क्या रीज़न है उसका। यहाँ पर बिल्कुल लास्ट में सर्टिफाइड मॉड्यूल का जो ऑप्शन है, यहाँ पर लिखा हुआ I here I hereby declare that the information entered in this. यहाँ पर फिर आपने क्या करना है, डिक्लेयर्ड बाय डेजिग्नेशन और मोबाइल नंबर। तो जिसने इसको डिक्लेयर किया, चाहे वो स्कूल का इंचार्ज है, हेड है, या जिसने इसको फिल किया है, वो अपना नाम लिखेगा, अपना डेजिग्नेशन लिखेगा, अपना मोबाइल नंबर लिखेगा। मोबाइल नंबर लिखने के बाद यहाँ पर देखिए कुछ नोट्स हैं, इसको आपने अच्छी तरह से पढ़ लेना है एंड then फिर उसके बाद आपने इसको सर्टिफाइड कर देना है। एक बार सर्टिफाइड कर दिया उसके बाद आपका डाटा चेंज नहीं होगा। मे भी मुझे नहीं पता, तो वो मुझे एक बार करना पड़ेगा पहले कि यहाँ पर सर्टिफाइड करने के बाद आपको क्या डी सर्टिफाइड का ऑप्शन अवेलेबल होता है या नहीं होता है, उसको मैं अभी आपको नहीं बता सकता। पर यहाँ पर जब आप सर्टिफाइड करोगे तो आपका डाटा लॉक हो जाएगा, लॉक होने के बाद आप उसमें चेंजेस नहीं कर सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की वीडियो कि आपने फाइनल सबमिट कैसे करना है अपने UDISE प्लस का, आपने इसको फाइनल सर्टिफिकेशन कैसे देनी है। आपको अगर हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल iLeana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you so much, जय हिंद।